सरकारी खजाने से मंत्रियों के इंकम टैक्स भरने के मामले में यूपी के सीम योगी आदित तिनाथ ने चार दशक पुरानी विवस्ता को खत्म करने के आदेश दिये हैं ने फैतली के अनसार अब किसी भी कैबिनेट मंत्री या मुख्य मंत्री का आयकर रिटर्ण सरकारी खजाने से नहीं भरा जाएगा यानि कि मुख्य मंत्री और मंत्री अब खुद ही अपना आयकर रिटर्ण भरेंगे आपको बताने कि अब तक सरकार मंत्रियों का सरकारी खजाने से आयकर रिज़र्ट दाखी क्या करती है यूपी के मुख्य मंत्री योगी आदित्तिनास ने सरकारी खजाने पर बोजबनी चार दशक पुरानी परंपरा को तोड़ दिया है दरसल हाली में खुलासा हुआ था कि प्रदेश के मुख्य मंत्री के अलावा 18 पूर मुख्य मंत्रियों और मंत्रियों का इंकम टैक्स सरकारी खजाने से भरा जाता है करोन में कहा गया कि राजिकर सीम और मंत्री अपने कम वेतन के कारण इंकम टैक्स नहीं भर सकते और वो गरीब है वहीं इस मामले पर यूपी के वित्र मंत्री सुरेश कुमार खन्ना ने बताया है कि सीम योगी आजित्रनास के निर्देश के अनुसार ये फैसला लिया गया है कि सभी मंत्री अपने इंकम टैक्स का भुपतान खुद ही करेंगे उनोंने बताये कि सरकारी खजाने से अब मंत्रीों के आयकर बिल का भुपतान नहीं किया जाएगा मुक्चे मंत्री ने कहा है कि एक्ट केस प्रावधान को समापत किया जाएगा बताने की वर्तमान में प्रदेश की योगी सरकार के समय दो साल में जितने भी मंत्री रहे हैं उनका भी 86 लाख का इंकम टैक्स सरकार नहीं अदा किया है अब बाकी पुरानी रकम जो मुखे मंतियों और मंतियों के नाम से जमा होनी है उसे भी सरकार को लिया ड़ा करना खा लेकिन अब नया फैसला आने के बाद सरकार की ओर से ये रिटर्न दाखिल नहीं किया जा सकेगा आने के डिया जा आने के जा सकेगाष के जा सकेगा जा का ये भी से नहीं के बाकी ऑना भी सरकार के आना है